वहीं तुगलकाबाद की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे क्या होने वाला है, तो यहाँ से जो सही राम आमआदमीपार्टी के 2020 में चुनाव जीते थे, जिनको अंठावन हजार नौ सौ पांच वोट मिला था। भारतीयजनतापार्टी के यहाँ से विक्रम बिधूरी वो दूसरे नंबर पर तेरह हजार सात सौ अंठावन वोट के साथ में चुनाव हार गए थे। तुगलकाबाद विधानसभा में भी दोस्तों 2025 का चुनाव आमआदमीपार्टी के पक्ष में मजबूत हो सकता है। आमआदमीपार्टी की जो यहाँ पे स्थिति है वो मजबूत हो सकती है, ऐसा यहाँ पे जो समीकरण है, जो चीजें सामने निकल करके वो आ रही हैं। तो यहाँ पे हम आपको बता दें, तुगलकाबाद की हम बात कर रहे थे कि जो कैंडिडेट है आमआदमीपार्टी के वो मजबूत रहेंगे। अगली विधानसभा वहां से बदरपुर विधानसभा, जहां पे 2020 के चुनाव में रामवीर सिंह बिधूरी जो भारतीयजनतापार्टी के नब्बे हजार बयासी वोट के साथ में चुनाव जीते थे, और 2025 में इस विधानसभा में क्या होगा, तो दोस्तों ऐसी जो समीकरण है वो ये बता रहे हैं कि 2025 में भी भारतीयजनतापार्टी के पक्ष में बदरपुर विधानसभा सीट जाते दिख रही है। वहीं अगली विधानसभा की हम बात करें, ओखला विधानसभा। ओखला विधानसभा के अंदर क्या होने वाला है, बहुत चर्चा में सीट रही है। अमानतुल्लाह खान, जिनको बहुत सारे लोग पहले से पहचानते होंगे, इन्होंने 2020 में एक शानदार जीत दर्ज की थी आमआदमीपार्टी के परिदृश्य से। इनको एक लाख तीस हजार तीन सौ सड़सठ वोट मिला था, वोट का परसेंट था छियासठ दशमलव जीरो तीन, sixty six point zero three. वहीं भारतीयजनतापार्टी के ब्रह्म सिंह, जिनको अंठावन हजार पांच सौ चालीस वोट मिला था, दूसरे नंबर पर थे, इकहत्तर हजार आठ सौ सत्ताईस वोट के मार्जिन से चुनाव हारे थे। मुझे लगता है 2020 के चुनाव में ये सबसे बड़ी हार थी जो भारतीयजनतापार्टी के कैंडिडेट को अमानतुल्लाह खान ने हराया था, आमआदमीपार्टी के कैंडिडेट ने। लेकिन बहुत बड़ा उलटफेर इस विधानसभा में देखने को मिल रहा है। यहां से आमआदमीपार्टी भी नहीं, भारतीयजनतापार्टी भी नहीं, कांग्रेसपार्टी की पकड़ मजबूत देखी जा रही है, जो यहाँ के लोग अनुमान लगा रहे हैं। तो ऐसा लगा रहे हैं कि लोगों का मानना है कि आमआदमीपार्टी की पकड़ कमजोर इस सीट से जाते दिख रही है, जिन्होंने 2020 के चुनाव में सबसे बड़ी जीत दर्ज की थी। कांग्रेसपार्टी यहां से मजबूत स्थिति में लग रही है ये ओखला विधानसभा।